Hello and welcome to the world wide post. दोस्तों ये है हमारा प्यारा India, India that is Bharat. Well guys, India और Afghanistan के रिलेटेड बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है। जितना ये न्यूज़ को कवरेज मिलनी चाहिए ना, इंपॉर्टेंस मिलनी चाहिए, उतना इसको नहीं मिल पा रही है। तो मैंने सोचा कि इस पर एक प्रॉपर डेडिकेटेड वीडियो बनाना जरूरी है। Well guys, Islamic Emirates of Afghanistan में Taliban गवर्नमेंट ने दावा किया है कि India ने दोनों देशों के बीच में डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप को बढ़ाने में इंटरेस्ट जताया है। India के मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के जॉइंट सेक्रेटरी जीपी सिंह साहब जॉइंट सेक्रेटरी के तौर पर काम करते थे और directly reporting ministry of external affairs Jaishankar साहब को रिपोर्ट करते थे। यह सीधा सीधा चले गए Afghanistan में और जाकर इन्होंने इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ Afghanistan के द्वारा appointed foreign minister Amir Khan Muttaqi से मुलाकात की, जिसके चलते दोनों देश India और इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ Afghanistan ने इकोनॉमी सिक्योरिटी पर भी बातचीत की। और ये बातचीत तब सामने निकल कर आई जब इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ Afghanistan ने Chabahar Port के डेवलपमेंट के लिए ना 35 मिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया था। और ये ऐसे टाइम पे इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ Afghanistan ने इन्वेस्टमेंट किया जब ये यूएस सैंक्शंस को झेल रहा है। और ये इन्वेस्टमेंट तब सामने निकल कर आई जब इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ Afghanistan की डेलीगेशन ईरान को विजिट किया था ताकि इन्वेस्टमेंट के बारे में बातचीत कर सके। याद रहे ये बातचीत तब हो रही है जब India और इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ Afghanistan के बीच किसी भी तरह की डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप नहीं है। तो सीधी सीधी बात है, ईरान का यहाँ पर कहीं ना कहीं बहुत बड़ा रोल है Afghanistan और India को साथ में लाने के लिए। अगर मैं India की इन्वेस्टमेंट के बारे में बोलूँ तो Afghanistan में तो देखिए अभी तक India ने थ्री बिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट कर दी है Afghanistan में और तीन billion dollars Indian tax payer का पैसा है, साथ ही बहुत बड़ी रकम भी है। हम ऐसे ही तीन बिलियन डॉलर को नहीं छोड़ सकते हैं। और गाइस पास्ट में मैंने इसके रिलेटेड एक वीडियो भी बनाई थी कैसे China किसी भी तरह की डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप नहीं रहने के बावजूद भी इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ Afghanistan के साथ ट्रेड कर रहा है, बिजनेस कर रहा है, अपने इन्फ्लुएंस को बढ़ा रहा है रीजन में। असल में दोस्तों Afghanistan के अंदर करीब चौदह सौ से ज्यादा मिनरल्स फील्ड मौजूद है और इसकी कीमत लगभग एक ट्रिलियन डॉलर से ज्यादा है। याद रहे मैं एक दो तीन बिलियन की बात नहीं कर रहा हूं, मैं एक ट्रिलियन डॉलर की बात कर रहा हूं, जो बहुत बड़ी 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 रकम है। और स्पेशली Afghanistan के अंदर आयरन, कॉपर और gold Islamic Emirates of Afghanistan के अलग अलग प्रोविंसेस में पाए जाते हैं। साथ ही जो सबसे इंपॉर्टेंट मिनरल है लिथियम, आज के टाइम ये सोने से कम नहीं है। सबसे अहम खोज लिथियम की ही है, जो कि एक की कंपोनेंट है बैटरीज को रिचार्ज करने के लिए। और स्पेशली आने वाले टाइम में ना लिथियम की डिमांड बढ़ने वाली है, स्पेशली इलेक्ट्रिक कार्स को बनाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। तो China ये बात अच्छी तरह से बहुत पहले से जानता भी है कि इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ Afghanistan में स्कोप बहुत बड़ा है और countries Islamic Emirates of Afghanistan को आइसोलेट कर रही है, दूर जा रही है। तो China इस मौके का फायदा उठाकर अपनी इन्वेस्टमेंट Afghanistan के साथ अच्छा कर रहा है। मैं शौक नहीं हूंगा कि सडनली ये खबर आ जाए कि China ने आज इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ Afghanistan को रिकॉग्नाइज कर लिया है एज ए कंट्री के तौर पर और Taliban को लेजिटिमेट गवर्नमेंट करार कर दिया है। और China ये कर भी देता है, भरोसा नहीं है China का। वेराज जो दूसरे कंट्रीज है वो इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ Afghanistan के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप कट कर रही है। जी हाँ, एक तरफ दुनिया कट कर रही है तो दूसरी तरफ China और भी ज़्यादा करीब हो रहा है। इनफैक्ट वेरियस अरब कंट्रीज भी करीब होते जा रहे हैं Afghanistan के साथ। मुझे हमेशा से ना ये डाउट था कि Afghanistan हमारा ही पड़ोसी है, अगर हम अपने डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप को इनके साथ डेवलप नहीं कर लेते हैं तो China का इन्फ्लुएंस हमें इस रीजन में भी देखने को मिलेगा। और जिस तरह से China अपनी इकोनॉमी के दम पर टूल बनाकर Pakistan को India के खिलाफ इस्तेमाल करता है, सेम सिचुएशन China अपनी इकोनॉमी का इस्तेमाल कर कर टूल बनाकर Afghanistan को India के खिलाफ भी इस्तेमाल कर सकता है। China ये कर सकता है, China के पास पावर भी है, पैसा भी है और एक्सपीरियंस भी है। और ये सिनेरियो बात India जब कुछ करने जाएगा तो बहुत देर हो चुकी होगी। अगेन Geopolitics में हमें कुछ भी देखने को मिल सकता है। तो हमारा काम ये है कि हमें यहाँ पर Afghanistan को दूसरा Pakistan बनने से रोकना होगा। तो इसका एक ही जवाब है, इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ Afghanistan के साथ रिलेशनशिप को अच्छा करो। मैं तो कहता हूँ गाइस, धीरे धीरे कर कर India को इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ Afghanistan को रिकॉग्नाइज कर लेना चाहिए, क्योंकि हमारा जो बॉर्डर है ना, पीओके वाला बॉर्डर, वो Afghanistan के साथ टच भी होता है। तो जिस दिन India पीओके वापस लेगा तो Islamic Emirates of Afghanistan India की बहुत मदद कर सकता है। हाँ, हमें रिलेशनशिप बहुत ही ज़्यादा अच्छा और मेंटेन कर कर रखना होगा, लेकिन सबसे पहले China के इन्फ्लुएंस को Afghanistan में हमें तोड़ने की ज़रूरत है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ Afghanistan और Pakistan की अब कुछ ज़्यादा जमरी भी नहीं है। Pakistan बार बार अपनी एयरफोर्स का इस्तेमाल Afghanistan में बॉम्बिंग करने करता है, तो Afghanistan Pakistan से बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो चुका है और बॉर्डर का भी बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट चल रहा है इन दोनों कंट्रीज़ के बीच। आ, ये एक फ़ायदा है, मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ बोलता हूँ आगे, लेकिन ये एक फ़ायदा तो है। दूसरा फ़ायदा इंडियन इन्वेस्टमेंट और इंडियन इन्फ्लुएंस को इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ Afghanistan में बढ़ाने की ज़रूरत है। इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ Afghanistan के साथ मिलकर प्रॉफिट कमाए, माइनिंग कर कर मिनरल्स को निकाले। और India और China इन दोनों में फ़र्क ये है कि चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट बहुत मतलबी होती है, आपको डेब्ट ट्रैप में फंसा सकती है और ऐसा ही कई सारे वेरियस एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन India के केस में इंडियन इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा क्रिस्टल क्लियर ट्रांसपेरेंट होती है और हम किसी भी टेरिटरी को China की तरह कब्जा नहीं करते हैं। हम जहां इन्वेस्टमेंट करते हैं वहां कंट्रीज को डेब्ट ट्रैप में से निकालने की पूरी तरह से कोशिश भी करते हैं। और मैं वो इसलिए कह रहा था क्योंकि Taliban को ये बात समझने की ज़रूरत है और मुझे लगता है कि ये बात Taliban को बहुत हद तक समझ आ चुकी है। मैं इसलिए कह रहा हूँ, recently Islamic Emirates of Afghanistan के स्पोक्स पर्सन सोहेल शाहीन ने रिसेंटली अपने इंटरव्यू में ये बात को कहा कि इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ Afghanistan, यहाँ पर आप देख सकते हैं, we are not anti India and pro Pakistan, यानी कि Islamic Emirates of Afghanistan की Taliban ना ही एंटी India है और ना ही प्रो Pakistan है। ये स्टेटमेंट में ना दम बहुत ज़्यादा है। आज भी Taliban India को एक इंपॉर्टेंट कंट्री मानता है, बस India को भी मानना पड़ेगा। तो यहाँ इंडियन गवर्नमेंट का स्टेप अपने सेक्रेटरी को भेजकर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव था। अगर फ्यूचर में इसके रिलेटेड कुछ अपडेट्स आएंगी तो मैं आप तक जरूर लाऊंगा। अगर इसके रिलेटेड कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर रहे हैं, मैं आपको इसका जवाब दे दूंगा, साथ में हार्ट भी दे दूंगा। और अगर मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव दिखे तो इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching, thank you for hearing and I always say God bless you all.